C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्यपुस्तक वीणा।
अध्याय 18 हम अनेक किंतु एक, पृष्ठ एक सौ सैंतालीस, आनंदमयी कविता। हम अनेक किंतु एक।
है कई प्रदेश के, किंतु एक देश के। विविध रूप रंग हैं, भारत के अंग हैं। भारतीय वेश एक, हम अनेक, किंतु एक। बोलियाँ हजार हैं, टोलियाँ हजार हैं, कंठ भी अनेक हैं, राग भी अनेक हैं, किंतु गीत बोल एक, हम अनेक, किंतु एक। एक मातृभूमि है, एक पितृभूमि है, एक भारतीय हम, चल रहे मिला कदम, लक्ष्य के समक्ष एक, हम अनेक, किंतु एक। कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी।
पृष्ठ 148 बातचीत के लिए एक, आप किस देश में रहते हैं? आपका प्रदेश कौन सा है? दो, आपके घर में कौन सी भाषा बोली जाती है? तीन, आपके घर के आसपास के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? चार, सभी प्रदेश अलग हैं, लेकिन सबका देश एक है। आपकी मित्रों की टोली में कौन-कौन है? सोचिए और लिखिए। एक, हम अनेक हैं किंतु एक हैं। उदाहरण देकर इस बात को समझाइए। दो, कविता में भारत के विविध रूप रंग के बारे में बताया गया है। विविध रूप रंग का क्या अर्थ है? तीन, चल रहे मिला कदम, इस पंक्ति में किनके कदम मिलाकर चलने की बात कही गई है? शब्दों का खेल। एक, कविता से समान ध्वनि वाले शब्द छांट कर लिखिए। प्रदेश, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, हम, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रंग, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान और बोलियाँ, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। दो, समान ध्वनि वाले कुछ शब्द अपने मन से लिखिए। बोली, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। एक, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। राग, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान।
पृष्ठ एक सौ उनचास।
तीन, भूमि शब्द जोड़कर नए शब्द बनाइए और रिक्त स्थान में लिखिए। यहाँ आपको तीन शब्द दिए गए हैं, रण, पितृ, मातृ। ऐसे ही दो और शब्द सोचकर उनमें भूमि शब्द जोड़कर नए शब्द बनाइए। समझिए और लिखिए। एक, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। हैं कई प्रदेश के रिक्त स्थान, विविध रूप रंग हैं, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, हम अनेक किंतु एक। बोलियाँ हजार हैं, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, राग भी अनेक हैं, रिक्त स्थान, हम अनेक किंतु एक। एक मातृभूमि है, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, चल रहे मिला कदम, लक्ष्य के समक्ष एक, रिक्त स्थान।
पृष्ठ एक सौ पचास। दो, सही अर्थ की जोड़ी बनाकर लिखिए। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं। ये शब्द हैं कंठ, पहनावा, विविध और समक्ष। अब जिनके साथ आपने जोड़ी बनानी है वो शब्द हैं वेशभूषा, सामने, गला और कई प्रकार के। अब आप सही अर्थों की जोड़ी बनाकर इनके सामने दिए गए रिक्त स्थानों में लिखिए। तीन, सही अर्थ वाले वाक्य पर सही का चिन्ह लगाइए। क, भारतीय वेश एक का अर्थ है सभी भारतीयों का एक ही पहनावा है। रिक्त स्थान। भारत में अनेक प्रकार की वेशभूषा है, लेकिन सभी भारतीय एक हैं। रिक्त स्थान। ख, बोलियाँ हजार हैं में हजार का अर्थ है बहुत सारी बोलियाँ हैं। रिक्त स्थान। हजार बोलियाँ हैं। रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ इक्यावन।
पढ़िए और जानिए। यहाँ एक चित्र है जिसमें एक लड़की मणिपुरी वेशभूषा में दिखाई गई है और एक केले के पत्ते पर बहुत से पकवान हैं। मेरा नाम अथोई भी है। मैं मणिपुर में रहती हूँ। मुझे खाने में एरोम्बा बहुत पसंद है।
यहाँ पर एक अन्य चित्र में एक लड़के को पंजाब की वेशभूषा में दिखाया गया है और साथ ही खाने की एक थाली है।
लड़का कहता है, मेरा नाम गुरप्रीत है, मैं अमृतसर का रहने वाला हूँ। मैं बोल नहीं सकता, मैं संकेत भाषा में बात करता हूँ। खाने में मुझे मक्के की रोटी और सरसों का साग पसंद है।
तीसरे चित्र में यहाँ एक महिला महाराष्ट्र की वेशभूषा में दिखाई दे रही है और उसके सामने एक थाली में महाराष्ट्र के पकवान सजे हैं। मेरा नाम पूर्वा है। मैं महाराष्ट्र की रहने वाली हूँ। मैं मराठी भाषा बोलती हूँ। खाने में मुझे पूरन पोली पसंद है।
यहाँ पर एक अन्य चित्र में तमिलनाडु की वेशभूषा में एक बालक है। साथ ही केले के पत्ते पर तमिलनाडु के पकवान हैं। लड़का कहता है, मेरा नाम वेंकट है, मैं तमिलनाडु का रहने वाला हूँ। मैं तमिल भाषा बोलता हूँ। खाने में मुझे इडली सांभर पसंद है। पृष्ठ एक सौ बावन।
इस पृष्ठ के पहले चित्र में एक सुंदर कन्या गुजराती वेशभूषा में दिखाई दे रही है। उसके सामने गुजरात के पकवान सजे हैं। मेरा नाम हंसा है। मैं गुजरात की रहने वाली हूँ। मुझे गरबा डांडिया नृत्य बहुत पसंद है। मुझे खाने में ढोकला खांडवी पसंद है। इस पृष्ठ के दूसरे चित्र में एक कन्या फ्रॉक पहने अपने सामने पड़ी मिठाई को ललचाई हुई नज़रों से देख रही है। मैं यास्मीन हूँ। मैं लक्षद्वीप की रहने वाली हूँ। मुझे कदलक्का मिठाई बहुत पसंद है।
चित्र आधारित प्रश्न। मणिपुर की अथोइबी को खाने में क्या पसंद है? रिक्त स्थान। महाराष्ट्र की पूर्वा कौन सी भाषा बोलती है? रिक्त स्थान। तमिलनाडु के वेंकट को खाने में क्या पसंद है? रिक्त स्थान। गुजरात की हंसा को कौन सा नृत्य पसंद है? रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ तिरपन।
पता कीजिए, आप अपने प्रदेश के आसपास के तीन चार प्रदेशों की भाषा, खान-पान, वेशभूषा, तीज त्योहारों के बारे में पता कीजिए और साथियों के साथ चर्चा कीजिए।
रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ चौवन। पढ़ने के लिए मिलकर गाइए। हिंद देश के निवासी।
हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली।
प्यारे प्यारे फूल गूंधे माला में एक है। कोयल की कूक प्यारी, पपीहे की टेर प्यारी, गा रही तराना बुलबुल, राग मगर एक है। गा रही तराना बुलबुल, राग मगर एक है। गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी, जाके मिली सागर में हुई सब एक है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं। रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं। रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। कला की कलाकारियाँ। एक, यहाँ सिंह व सियार का मुखौटा दिया गया है। आप दोनों में से अपनी रुचि के अनुसार मुखौटा बनाइए। सिंह का मुखौटा। सिंह के मुँह की आकृति बनाइए, रंग भरिए। अब बाहरी रेखा से काट लीजिए। दोनों किनारों पर छेद कीजिए और धागा बांधिए।
पृष्ठ 145 सियार का मुखौटा। यहाँ पर एक से दस तक के क्रम में सियार का मुखौटा बनाने की प्रक्रिया दी गई है। पृष्ठ 146।
दो, क्या आपने किसी पशु के पदचिन्ह देखे हैं? अपने आसपास किसी पशु के पदचिन्ह खोजिए और यहाँ उसका नाम लिखिए। दिए गए स्थान पर उसका चित्र बनाइए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्यपुस्तक वीणा। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ऋचा सयाल। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.